हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका आप सब लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने Uday Batch के इस अगले लेक्चर में। और बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, खूब बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों देखते ही देखते हम लोग आ चुके हैं हमारे अगले लेक्चर की तरफ। और आज हम लोग करने वाले हैं बच्चे दो टॉपिक्स, जिसमें हम लोग करेंगे एक पोम जो कि बहुत छोटी सी पोम है जिसका नाम है बच्चे slumber did my spirit seal, और दूसरी है बच्चे a house is not a home. Right, ये दोनों स्टोरीज काफ़ी ज़्यादा, एक पोम और एक स्टोरी बच्चे, ये दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं और इन दोनों के अंदर हम लोग हमारे ह्यूमन इमोशंस को हाईलाइट करने वाले हैं और ह्यूमन इमोशंस को देखने वाले हैं। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक को, जिस सबसे पहली पोम बच्चे जो हम लोगों ने करनी है आज की क्लास में, उसका नाम है slumber did my spirit seal. ठीक है, ये पोम का नाम है बच्चे slumber did my spirit seal. तो आइए एक बार जान लेते हैं कि स्लम्बर का मतलब क्या होता है और यहाँ कैसे स्लम्बर ने स्पिरिट को सील कर दिया है। बच्चे देखो, स्लम्बर का मतलब होता है डीप स्लीप, सील का मतलब होता है, स्पिरिट का मतलब है बच्चे यहाँ पर सोल, और सील को करने का मतलब है कैप्चर कर लिया है। तो बेसिकली ये पोम के अंदर हमारे जो पोएट हैं वो बताते हैं कि किस तरीके से उनकी जो बिलवेड थी, ठीक है, जो उनकी प्रेमिका थी, उनकी डेथ हो जाती है और उनके बिलवेड के मरने के बाद वो ये बताते हैं कि मेरी ज़िंदगी में नींद जैसा एक सन्नाटा छा गया है और जिस तरीके से तुम मुझसे दूर चली गई हो, अब मेरी जो अमन चैन शांति है ज़िंदगी से वो भी दूर चली गई है। मैं तुम्हारे बिना बहुत ज़्यादा अकेला हूँ और तुम, तुम तो धरती में घूमती रहोगी, तुम तो धरती के कोर्स में अब आ गई हो, लेकिन यहाँ पर मैं तुम्हारी उम्मीद में या तुम्हारे प्यार में व्याकुल होता रहता हूँ। तो उस चीज़ को डिस्क्राइब करते हुए बेटा बेसिकली एक लवर की फीलिंग को डिस्क्राइब करते हुए ये एक पोएट्री है, छोटी सी पोएट्री है छह लाइनों की। A slumber did my spirit seal. तो बेसिकली वो कहते हैं एक डीप स्लीप ने, एक गहरी नींद ने मेरी स्पिरिट को सील कर लिया है। बेसिकली वो कहते हैं कि ये डीप स्लीप जो है वो मुझे यहाँ पर कंट्रोल कर रही है, एक कुछ चीज़ ऐसी है जो मुझे अपने हिसाब से चला रही है और मैं उस चीज़ के हिसाब से चल रहा हूँ। He says उस चीज़ का मेरी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा मेजर इम्पैक्ट पड़ा है और मैं उस इम्पैक्ट को हैंडल कर रहा हूँ। I had no human fears. He says मेरे मन के अंदर इंसानी तरीकों का कोई भी डर नहीं रह गया है। ये लाइन वो क्यों बोलते हैं? क्योंकि he has faced death, he has seen the death of a loved one. इन्होंने क्या करा है, इन्होंने जिसको वो प्यार करते थे उसकी डेथ को अपनी आंखों के सामने देखा है। तो इसे इस इंसान को किस चीज़ का डर होता है, वैसा कोई भी डर मेरे दिमाग में नहीं है क्योंकि मैंने तो वर्स्ट फियर फेस किया है। उनके हिसाब से उन्होंने जो महसूस किया है वो ऑलरेडी वर्स्ट फियर को महसूस कर चुके हैं। अब उस वर्स्ट फियर के आगे इससे बुरा क्या ही होगा कि जिससे आप प्यार करते हैं वो आपसे इस तरीके से अलग हो जाए।
She seemed a thing that could not feel the touch of earthly ears. और यहाँ पर वो बात करते हैं शी के लिए, अपनी बिलविड के बारे में बताते हैं, जिस लड़की से वो प्यार करते थे उसके बारे में बताते हैं। She seemed a thing that could not feel. तो वो कहते हैं कि उसको देखकर ऐसा लग रहा था कि she was obviously a dead person है, वो डेड हो चुकी है, उनके सामने उनकी डेड बॉडी पड़ी है। और वो कहते हैं कि मैं देख पा रहा था कि वो कुछ भी फील नहीं कर सकती the touch of earthly ears. So इसे बेसिकली उनके अंदर वो लाइफ जो थी ना वो बिल्कुल भी नहीं है। उनको देखकर पता लग रहा था that she was completely lifeless. और उनके चेहरे के जो एक्सप्रेशंस थे, आप कह सकते हो कि the poet can not, the poet could not forget it. Poet जो है वो उस चीज़ को भूल नहीं पा रहे थे, वो उन इमेजेस को उनकी आँखों के सामने से हटा नहीं पा रहे थे, उन सब चीज़ों से वो बाहर नहीं आ पा रहे थे कि ये मैंने क्या देख लिया। तो बच्चे पोएट के सोल जो है, उनकी जो आत्मा है वो सो चुकी है, क्योंकि वो अपने, क्योंकि वो इस हार्श रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती कि, कि उनके बिलवेड की डेथ हो चुकी है। He had taken life for granted and never thought that one day death would take away his beloved Lucy. और उन्हें कभी भी रियलाइज नहीं हुआ था कि एक दिन ये मौत जो है उनकी प्रेमिका लूसी को ले जाएगी, क्योंकि अब उनसे ये जो सेपरेशन है, ये जो, जो बिछड़ाव उन दोनों के बीच में आ गया है, ये हमारे पोएट से हैंडल नहीं हो रहा है। और वो चाहते हैं कि भैया मुझे भी मार लो, मेरे को भी जीना नहीं है। No motion she has now, no force. अब वो कहते हैं कि अभी मैंने उन्हें इतना एंजॉय करते हुए देखा, खुश होते हुए देखा, जिंदगी जीते हुए देखा, मगर वो कहते हैं no motion she has now. अब वो कहते हैं कि उनके अंदर कोई मूवमेंट ही नहीं है, वो बिल्कुल ही ऐसे बेजान मेरे आगे पड़ी है, नो फोर्स। तो बेसिकली आप कह सकते हो कि वो लाइफलेस और स्टिल हो चुकी हैं बिल्कुल, और उनके आगे जब वो पड़ी हैं तो वो बिल्कुल एक ऑब्वियसली एक, एक क्या वो ऑब्वियसली इनके सामने लाश के फॉर्म में पड़ी हुई हैं, और वो देखकर या उनके बारे में वो चीज़ को देखकर इन्हें बहुत बुरा लगता है। She neither hears nor sees. तो यहाँ पर वो बेसिकली कहते हैं कि ना तो वो मेरी, ना तो वो मेरी आईज में से टीयर देख पा रही है, ना तो वो मुझे रोते हुए देख पा रही है, और ना ही वो कानों में मुझे क्राई करता हुआ सुन पा रही है। तो she says I can not reach her. He says मैं उस तक पहुँच ही नहीं पा रहा हूँ, मैं चाहता भी हूँ कि मैं उस तक पहुँचूँ, उससे बात करूँ, लेकिन मैं उससे रीच नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि ना तो वो अब देख सकती है ना ही वो सुन सकती है, और उसे कुछ नहीं पता लगेगा कि मैं यहाँ पर कैसा महसूस कर रहा हूँ। Rolling round in earth diurnal course. अब वो कहती है कि वो भी क्या हो गई, क्योंकि उसे दफना दिया गया है, तो वो भी धरती के अंदर गोल गोल घूम रही है अर्थ के डायर्नल कोर्स में, टू टाइप के कोर्स में, राउंड्स में। अब वो दो राउंड कौन से हैं बच्चे? एक है आपका रोटेशन जो धरती के आसपास जो अपने, अपने खुद के एक्सेस पर करती है, और रेवोल्यूशन। तो इसे सब ये जो है वो भी धरती के अंदर मिल गई हैं। She is a part of earth now. अब वो कहते हैं she is the part of, अब वो किसका हिस्सा है? अब भैया वो धरती का हिस्सा है, और वो कहती हैं कि वो धरती का अर्थ नाउ, अब वो धरती का जो हिस्सा बन चुकी हैं, उस धरती का हिस्सा बनकर ही वहां पर अब वो धरती के ही चारों ओर, धरती के साथ ही गोल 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 घूम रही हैं with rocks and stones and trees. So basically now she is a part of earth. अब वो धरती का हिस्सा नहीं रही, now she was dead. और ये बेटा कहाँ की बात हो रही है? ये उनकी ग्रेवयार्ड की बात हो रही है, ये उनके आप कह सकते हो कि जहाँ पे उन्हें दफनाया गया उसकी बात की जा रही है कि वहाँ से अब वो धरती के अंदर मिल गई हैं और धरती के रास्तों पर चलेंगी। The poet accept the truth कि लूसी is no मोर। अब वो मान जाते हैं कि उनकी बिलवेड लूसी अब नहीं रही एंड एक्सेप्ट कर लेते हैं कि अब वो स्टिल हो चुकी है, बिल्कुल उसकी बॉडी बेजान हो चुकी है और अब वो उससे बात नहीं कर सकती, ना वो चाहकर उस तक पहुँच सकते हैं। She has been buried and soon अब वो अर्थ के साथ रोटेट करना शुरू कर देगी और जल्दी ही वो रॉक्स और स्टोन्स के साथ मिक्स हो जाएगी, यानी ह्यूमन बॉडी जो है वो डिकम्पोज कर जाएगी। क्या कर जाएगी? ह्यूमन बॉडी जो है बच्चे वो डिकम्पोज कर जाएगी। समझे? I hope यहाँ तक आप लोगों को क्लियर है। आगे क्या कहते हैं पोएट? यहाँ पर आकर बच्चे पोएम ही खत्म हो जाती है। This is a small one. तो राइमिंग स्कीम बच्चे A B A B C C D C D C D है। यहाँ पर अलिट्रेशन यूज किया गया है, जैसे स्पिरिट सील्ड के अंदर और रोल्ड राउंड के अंदर ये जो एस एस का यूज है। एंजाममेंट, बेटा पूरी पोम के अंदर आपको कोई भी पंक्चुएशन मार्क नहीं दिख रहा है दो लाइंस के बीच में, तो इसीलिए इस पूरी पोम में आपको एंजाममेंट भी देखने को मिलता है। ठीक है, अब सवाल आता है बच्चे, देखिए कितनी देर की पोम थी, सात आठ मिनट में हमने पोएम भी खत्म कर ली। What sealed the poet's spirit? तो बेटा एक स्लम्बर, अ डीप स्लीप, एक गहरी नींद जो है वो पोएट लेना चाहते हैं क्योंकि वो ये जो बिछड़ाव है उसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। What was Lucy doing after her death? Lucy क्या कर रही थी? अब वो धरती के साथ मूव कर रही थी in the earth's course of rotation and revolution, यानी अब वो धरती का पार्ट बन चुकी है और धरती में ही वो समा चुकी है, यानी उसे अब दफना दिया गया है। What was the poet taken for granted? Poet क्या कर रहे थे? वो अपनी, वो एक्चुअली अपनी बिलवेड की लाइफ को, हर चीज़ को और अपनी लाइफ को, वो सब चीज़ों को ग्रांटेड ले रहे थे, यानी सब चीज़ों को वो हवा में ले रहे थे। और जब रियलिटी लाइफ ने उन्हें दिखाई कि भैया your beloved is no more, तो वो चीज़ उनसे बर्दाश्त नहीं हुई, वो चीज़ को वो हैंडल नहीं कर पाए। बेटा what is the poem about? तो पोएम बच्चे बेसिकली हमारे पोएट के बिलवेड के ऊपर है। पोएट की बिलवेड यानी उनकी जो गर्लफ्रेंड थी लूसी, उसके लिए उन, उनके लिए उन्होंने ये पोम लिखी है। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। लास्ट, अच्छा ये मारिया वाला हो गया, सॉरी। लास्ट क्वेश्चन बचे, what does slumber mean in the poem? बच्चे स्लम्बर का क्या मतलब है? स्लम्बर का मतलब है पोम में एक deep sleep in the form of death. ठीक है, ये जो डेथ थी पोएट के बिलवेड लूसी की, उसने पोएट के सोल को एकदम जकड़ लिया है और पोएट की ignorance to the harsh realities of life, क्योंकि वो खुशी खुशी ज़िंदगी जी रहे थे, वो इस चीज़ का ख्याल भी नहीं ले रहे थे अपने दिमाग के अंदर कि ऐसा भी कुछ हो सकता है, वो अपनी बिलवेड से दूर हो सकते हैं, प्रॉबेबली मौत उसका कारण बन सकती है, ऐसा उन्होंने कुछ भी नहीं सोचा था। तो ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। अब इसी के साथ बच्चे हम लोग शुरू करने वाले हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसका नाम है house is not a home.
तो बेसिकली बच्चे ये स्टोरी जो है ये चैलेंजेस दिखाती है एक टीनेजर के और उसे क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं जब वो ग्रो करता है। और एक टीनेजर के लिए क्या, हमारे लिए भी चेंजेस को एक्सेप्ट करना इतना ईजी नहीं होता। It is not easy for us to accept changes. और यहाँ पर इस बच्चे ने कुछ चेंजेस अपनी लाइफ में ऐसे देखे जो इसके लिए भी एक्सेप्ट करने बहुत मुश्किल थे, लेकिन जैसे जैसे उसने अपना मन बनाया कि yes I need to accept those things, उसने उन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया, राइट। तो ये a house is not a home बच्चे इज बाय पॉली एडलर। यहाँ पर आप लोगों को दो चीज़ों में डिफरेंस पता होना ज़रूरी है बच्चे, हाउस के अंदर और होम के अंदर। हाउस बच्चे क्या होता है और होम क्या होता है? बच्चे हाउस का मतलब होता है जो बस सिर्फ आपके ब्रिक और सीमेंट से बना हो, ठीक है। ये सिर्फ किससे बना होता है? ये बना होता है बच्चे ब्रिक और सीमेंट से। और होम क्या होता है? जहाँ पर फैमिली होती है, ठीक है, जहाँ पर इमोशंस होते हैं, जहाँ पर प्यार होता है, ठीक है, जहाँ पर केयर होती है, वो होता है होम। तो बेसिकली पोएट ये कहते हैं कि एक house is not a home, आप एक मकान को घर नहीं कह सकते, ठीक है। तो बेटा मकान एक अलग चीज़ होती है, मकान में इंसान के इमोशंस नहीं होते, लेकिन घर, आखिरी मंजिल घर, घर जैसा कुछ नहीं दुनिया में, ठीक है। ये चीज़ सच है, ये तुम्हें अभी समझ में नहीं आएगा, लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद आने लगेगा कि भैया आखिरी मंजिल घर ही है, तुम कितना भी कर लो वो लौट के बुद्धू घर को आए, सुबह का निकला शाम को घर लौटता ही है। कहाँ लौटता है? घर लौटता है। तो घर की जो इंपॉर्टेंस है ना वो घर की ही है। तुम्हें आज अच्छे नहीं लग रहे होंगे अपने घर वाले, लेकिन ऐसा नहीं है, जितना अच्छा घर है उतना अच्छा दुनिया में कुछ नहीं है। उतनी सेफ्टी, सेंस ऑफ सिक्योरिटी तुम्हें दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी जितनी घर में मिलती है। जो हमें लगता है ना कि ग्रांटेड है, ग्रांटेड है कि भैया ये है वो है ना, ऐसा नहीं है। घर वाले बहुत अच्छे हैं और उनकी इज्जत करनी चाहिए। चलिए अब बच्चा बताता है हमारा पॉली एडलर कि my first narrator, sorry narrator जो है हमारे, वो बताते हैं कि भैया जो मेरा पहला ईयर था हाई स्कूल में, यानी मेरी टेंथ क्लास वाले स्कूल में, वो बहुत ही ऑकवर्ड था, वो बहुत ही अजीब था। वो अजीब क्यों था? वो अजीब इसीलिए था बच्चे क्योंकि उन्होंने जूनियर हाई छोड़ा था। At the head of my class with all the एक second, after leaving junior high at the as the head of my class with all the seniority and upper grade levels could afford me, it felt strange starting over as a freshman. तो इसे जब मैं पिछले स्कूल में था तो वहाँ पर मेरी एक सीनियॉरिटी थी कि भैया मैं अपर ग्रेड लेवल का बच्चा हूँ, एंड इसे जो मैं अपने आप में ही यू नो एक बहुत ही ग्रेट बच्चा हुआ करता था, तो I enjoyed my school very much at that point of time. He says लेकिन यहाँ पर मुझे बड़ा अजीब लग रहा है कि मुझे सब कुछ रीस्टार्ट करना पड़ रहा है इस स्कूल के अंदर। मेरे को बिल्कुल फ्रेशमैन, मैं भी वहाँ पर तो सीनियर था, लेकिन यहाँ पर मुझे क्लास रिपीट करनी पड़ रही है, यहाँ पर मुझे फ्रेशमैन की तरह पढ़ना पड़ रहा है। The school was twice as big as my old school. वो कहते हैं मेरा ये वाला स्कूल जो है वो मेरे पिछले स्कूल से दो गुना बड़ा है। And to make matters worst my close friends were sent to a different high school. इसे और मेरे जो दोस्त थे वो क्लोजेस्ट फ्रेंड्स, उन्हें दूसरे हाई स्कूल भेज दिया गया। तो इसे यहाँ पर मेरे को बहुत ज़्यादा अकेला फील होता है कि वो सब लोग मेरे से बिछड़ गए, मैं बहुत अकेला हो गया। तो इसे I feel really really lonely.
I missed my old teachers so much that I would go back to visit them. वो कहता है कि मेरे को अपने पुराने टीचर्स की इतनी याद आती कि मैं उनसे मिलने जाया करता कि भैया मैं एक बार आप लोगों को मिल ही आऊँ। They would encourage me to get involved in school activities. वो बताते हैं कि वो लोग मुझे प्रोत्साहित करते थे कि जाओ और नए स्कूल की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करो ताकि तुम यहाँ पर भी और नए लोगों को मिल पाओ और नए फ्रेंड्स बना पाओ, ठीक है, बिकॉज लाइफ में चेंज ज़रूरी है। और वो कहते हैं कि तुम भी यहाँ जाओ ताकि तुम भी यहाँ जाकर नए फ्रेंड्स बना पाओ। लेकिन हमारा जो बॉय है वो ये नए फ्रेंड्स बनाने की हिम्मत रखता ही नहीं था, ठीक है। They told me that in time I would adjust and probably end up loving my new school more than the more than I had my one old one. तो इसे वो टीचर्स बोलते थे कि बेटा तुझे थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन तू एडजस्ट कर जाएगा और चांसेस है कि तू अपने नए स्कूल को ज़्यादा पसंद करे, ज़्यादा प्यार करे जितना तूने पिछले स्कूल को किया है। और टीचर्स की तरफ से ये एक अच्छा सजेशन था कि चेंज को एक्सेप्ट कर, जो हो रहा है कुछ फर्क नहीं पड़ता। They made me promise that when, uh, that when that happened, I would still come by and visit them from time to time. He says, और टीचर ने ये भी बोला कि चलो पक्का पक, मेरे को पक्का वादा करो कि अगर तुम यहाँ वापस तुम्हारे दोस्त वहाँ बन भी जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, तुम हमें यहाँ थोड़े थोड़े टाइम में आकर हमसे मिलते रहोगे। तो बेटा ये एक वे था ऑफ एनकरेजमेंट, ये उसको एनकरेज करने का एक तरीका था कि तुम चिंता मत करो, तुम्हारे वहाँ स्कूल में भी नए फ्रेंड्स जो है वो बन जाएंगे, इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत तुम्हें नहीं है। I understood the psychology in what they were saying. He says, मैं समझ गया कि वो किस मनोविज्ञानी से मेरे को मनोदशा से मुझे बोल रहे थे। He says I took some comfort in it nonetheless. और मुझे लगा कि चल अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है कि एटलीस्ट इन लोगों को मेरी केयर तो है। अब यहाँ पर इस बच्चे से चेंज अडेप्ट नहीं हो रहा था, ये नए स्कूल में अभी इतना खुश नहीं था, इसको अपने पुराने स्कूल की बहुत याद आ रही थी। तो एक Sunday afternoon, not long I had started high school, I was sitting at home in our dining room table doing homework. तो इसे इस कुछ थोड़े समय की बात है, मैं अपने घर में बैठा हुआ था और मैं अपने हाई स्कूल का काम कर ही रहा था, डाइनिंग टेबल पे बैठकर होमवर्क कर रहा था। संडे दोपहर की बात है। He says it was a cold and windy fall day. बाहर बहुत ज़्यादा ठंड थी और फॉल का दिन था, बेसिकली पतझड़ का दिन था, बहुत सारी पत्तियां जो हैं वो झड़ रही थी एंड हमारी फायर जो थी वो अच्छी खासी हमारे फायर प्लेस में जली हुई थी, तो हम अच्छा खासा एंजॉय कर रहे थे। As usual, my red tabby cat was lying on top of my papers. He says, और यूजुअली जैसे मेरी जो लाल कलर की कैट है वो इस तरीके से मेरे सामान पर बैठी रहा करती थी, परिंग लाउडली, बेसिकली अपनी आवाज़ें निकालते हुए वो काव जो बिल्लियाँ करती हैं, he says वो वैसे अपना बैठकर वहाँ म्याऊं म्याऊं कर रही थी and occasionally swatting at my pen for entertainment. He says और रैंडमली थोड़ी थोड़ी देर में मेरे पेन को हिट कर रही थी ताकि वो थोड़ा सा वहाँ पर मेरे साथ एंजॉय कर सके। तो basically he says it was a normal day. He says कि वो मेरा दिन कैसा था, वो बिल्कुल नॉर्मल था, बिल्कुल रूटीन जैसा मेरा दिन चल रहा था। She was never far from me. और वो कहती है कि मेरी कैट जो है वो आज से मुझे, आज से मुझसे कभी भी दूर नहीं हुई, आज तक हमेशा हम दोनों के दोनों साथ ही रहे हैं। I had rescued her when she was a kitten. तो वो कहता है कि मैंने इसको बचाया था जब ये किटन थी और तब से उसे पता है कि I am the only one responsible for giving her the good life. और कहीं ना कहीं उसको समझ आ गया कि यही है वो इंसान जो मुझे अच्छी ज़िंदगी दे सकता है। My mother kept stoking the fire to keep the house nice and warm. तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि हिलाना कह सकते हैं, ब्लो। और वो कहते हैं कि मेरी मम्मा भी जो थी वो लकड़ी से हल्की हल्की आग हिला ही रही थी कि ढंग से हमारा घर जो है वो कमरा जो है वो नाइस एंड वार्म रहे। सडनली उसे कुछ स्ट्रेंज सी स्मेल आती है, कुछ अजीब सी स्मेल आती है और उसने नोटिस करा कि जो स्मोक था यानी धुआँ जो था it was coming out, pouring out का मतलब है यहाँ पर coming out through the seams of the ceiling, कि सीलिंग के टॉप से, बिल्कुल जो सीलिंग का टॉप है ना वहाँ से धुआँ नीचे की तरफ आते हुए दिख रहा है। The smoke began to fill the room, और उतने में वो जो धुआँ था वो कमरे को भरने लगता है और इतनी जल्दी पूरे कमरे में धुआँ हो जाता है कि उसको दिखना भी बंद हो जाता है। He was not even able to see कि आगे क्या हो रहा है। Groping our way to the front door, we all ran out into the front yard. और एकदम से घर में हो जाता है पैनिक कि ये क्या हो गया। तो सारे के सारे groping our way to the front door, basically भागते हुए finding our way to the front door, वो सारे के सारे क्या करते हैं, फ्रंट यार्ड से बाहर निकल आते हैं। But by the time we made our way outside, पूरा के पूरे घर की जो रूफ थी, बेसिकली जो घर की छत थी, it was engulfed in flames, वो पूरी की पूरी आग के चपेट में आ चुकी थी और वो आग बहुत तेज स्पीड के अंदर बढ़ रही थी। I ran to the neighbours to call the fire department. तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत अच्छा लगाया, अपना घर जलते हुए देखने से अच्छा ये जो बच्चा था ये गया अपने नेबर से घर पे और इसने फायर डिपार्टमेंट को कॉल किया आने के लिए। और उतनी देर में उसने ये देखा कि जो उसकी मदर है वो रिस्क लेकर, ठीक है, वो रिस्क लेकर उन्होंने क्या किया, वो घर के अंदर जलते हुए घर के अंदर वापस चली गई, एज if उनका कोई सामान घर के अंदर रह गया है। My mother then ran out of the house carrying a small metal box full of important documents. और उसकी मम्मी ने यहाँ पर अपना दिमाग अच्छा चलाया, भले ही रिस्क लिया, लेकिन उन्होंने एक बहुत समझदारी का काम किया कि वो एक डब्बा लेकर आ गई जिसके अंदर उनके सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स पड़े थे, वरना वो सब भी जल जाते। She dropped the case on the lawn. और उन्होंने क्या किया, वो लॉन में यानी गार्डन के अंदर, बगीचे के अंदर उन्होंने आकर वो रखा और बगीचा चा बगीचे में लाकर रखा और वापस से इन अ क्रेज्ड स्टेट, <coughs> मतलब आप कह सकते हो कि बड़े ही पागलों की तरह वो वापस से घर के अंदर भाग जाती हैं, एज if अभी और कुछ भी उन्हें घर के अंदर से लेकर आना है।
It's all right they'll get her he said तो मे बी प्रॉबेबली यहाँ पर कोई फायरमैन आया था, ठीक है, ये फायरमैन ने बोला कि तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारी मम्मी को ले आएँगे। He wrapped blanket around me and sat me down in the car तो जब उसने मम्मी को भागते हुए देखा तो वो भी भागा मम्मी के पीछे। लेकिन उतने तक में बच्चे फायर ट्रक आ चुके थे और वो आग बुझाने की कोशिश कर रहे थे। एंड उसी में से एक फायर ट्रक वाले आदमी ने बोला कि तुम चिंता मत करो, हमारे मेन जो है वो तुम्हारी मदर को ले आएँगे। सून आफ्टर that एक फायरमैन अंदर से आता है। He came out from in the house with my mom in the tow और उनके हाथ में उनकी मम्मा को उन्होंने उठा रखा था। अब बेसिकली हुआ क्या था यहाँ पर, उनकी मदर ने ऐसा क्यों किया था? तो बच्चे आप लोगों को याद रखना है यहाँ पर कि उनके फादर की जो मेमोरीज थी ना, उनके फादर की मेमोरीज जो थी ना, वो एक बॉक्स में थी सिंस फादर वाज डेड अब उनके फादर तो थे नहीं तो उनके साथ की जितनी भी फ़ोटोज़ थी या उनके साथ की जितनी भी मेमोरीज थी ना, वो सब एक डब्बे में, एक बक्से में पड़ी थी और वो मदर उस बक्से को ही लेने गई थी जो उन्होंने सक्सेसफुली निकाल लिया था। अब वापस से वो जो फायरमैन था वो मम्मी को लाते हैं और ट्रक में लिटा देते हैं और उनके ऊपर एक ऑक्सीजन मास्क लगा देते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा स्मोक इनहेल कर लिया था, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो सकती थी। और बच्चा जाता है और भाग के अपनी मम्मी को हक कर लेता है। All these times I ever argued with her and hated her vanished at the thought of losing her. और वो कहता है, पहली बार मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं उनसे लड़ता हूँ, झगड़ता हूँ, उन पर गुस्सा करता हूँ। वो सारे के सारे ख्याल जो थे, वो गायब हो गए जब मुझे ये रियलाइज़ हुआ, जब मैंने एक्चुअली महसूस किया कि मैं अपनी मम्मी को खोने के कितने करीब था। अगर मेरी मम्मी को टाइम पर आकर वो पुलिस वाले नहीं बचाते, वो फायरमैन नहीं बचाते तो मेरी मदर नहीं बचती। She is going to be okay said the fireman she just inhaled the little smoke तो उन्होंने बोला कि आप चिंता मत कीजिए, ये ठीक हो जाएँगी। इन्होंने बस कुछ स्मोक इनहेल कर लिया है और वापस से जो फायर फाइटर थे वो आग से लड़ने के लिए निकल जाते हैं। अब दोनों के दोनों यहाँ पर बैठे हैं काफ़ी शॉक्ड कि ये उनके साथ क्या हो गया, उनका पूरा घर मिनटों में लपटों में जल गया। I remember watching my house burn down he says मैंने खुद अपनी आँखों के आगे अपने घर को जलते हुए देखा है and thinking there was nothing I could do about it he says और मैं यही सोच रहा था कि मैं इस सिचुएशन में कुछ कर भी नहीं सकता। मैं बहुत ही हेल्पलेस और बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड हूँ कि एक तो ज़िंदगी में वैसे ही कुछ अच्छा नहीं चल रहा था, ऊपर से घर में आग लग गई और पूरा घर भी बर्बाद हो गया। और उतने में ही उसको रियलाइज़ होता है कि मैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ भूल रहा हूँ। फाइव आवर्स लेटर पाँच घंटे लगे उस आग को बुझाने में, वो पूरी फायर खत्म हो चुकी थी। Our house was almost completely burn पूरा घर जल चुका था। But then it struck me और एकदम से उसको रियलाइज़ होता है I hadn't seen my cat और एकदम से उसको रियलाइज़ होता है कि जो उसकी रेड टैबी कैट थी, जब घर में आग लगी तो उसको पता ही नहीं वो कहाँ गई। वेयर वॉज़ माई कैट वो यही वो सोचता है कि मेरी बिल्ली कहाँ गई? Much to my horror I realise she was nowhere to be found और उसको अपने आसपास रियलाइज़ होता है कि यार मैं तो भूल ही गया मेरे घर में कैट थी। एंड अब जब उसने अपने आसपास देखा तो उसे वो कैट कहीं पर भी नहीं दिखी।
Then all at once it hit me, और फिर उसको वो सारी की सारी you know it was heights of bad luck, और उसको ये लगता है कि शायद से वो एनिमल जो था वो उस आग में ही रह गया और शायद वहीं पे वो मर गई, अब वो नहीं बची होगी obviously. And at that point of time जब उसे रियलाइज़ होता है कि मेरी ज़िंदगी में तो सिर्फ बैड लक ही बैड लक है, उसको रियलाइज़ होता है कि मेरा नया स्कूल जो अच्छा नहीं है, मेरे घर में फायर, मेरी कैट जो मुझसे बिछड़ गई, और इस चीज़ों के बाद he was not able to take more and he broke down in tears, और वो रोने लग जाता है, बिल्कुल हताश होकर वो रोने लग जाता है कि ये मेरे साथ क्या हो गया। I was suffering loss big time, और उसको रियलाइज होता है कि मैं, मैं बहुत ही मुश्किल समय से गुजर रहा हूँ, मेरी ज़िंदगी में एक के बाद एक लॉस पे लॉस हुए जा रहे हैं, हुए जा रहे हैं। पहले मेरा स्कूल बदला, फिर मेरे, मेरा घर जल गया, उसके बाद मेरी कैट का अता पता नहीं है, क्या पता वो मर गई हो, क्या पता वो बची नहीं, क्या हुआ। तो वो बहुत ज़्यादा दुखी था, बहुत ज़्यादा गिल्टी था, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे, और वो रोने लगता है, फ्रस्ट्रेशन में रोने लगता है, क्योंकि था तो छोटा बच्चा ही, टीनेजर ही था। Okay, the fireman wouldn't let us go back into the house that night. It was still too dangerous. Basically वहाँ पर आप कह सकते हो कि वहाँ पर डेंजरस फ्यूम्स, अभी जो आग लगने के बाद ना घर के अंदर बहुत सारे केमिकल डाले जाते हैं घर की आग को बुझाने के लिए, तो बहुत सारे फ्यूम्स, बहुत सारे स्मोक, केमिकल्स की स्मेल अभी भी घर में होती है जो इंसान के लिए डेंजरस हो सकती है। तो इसलिए फायरमैन ने उन्हें मना कर दिया कि इस रात आप घर में नहीं जा सकते, आप कहीं और रह लीजिए। तो dead or alive I couldn't imagine leaving without knowing about my cat. लेकिन वो कहता है कि जिंदा हो या मर गई, मेरे को ब-, पहले एटलीस्ट एक क्लोजर तो दे दो, मुझे एटलीस्ट ये तो बता दो कि मेरा एनिमल बचा या नहीं बचा। Regardless I had to go, he says, अब मैं कुछ करूँ या नहीं करूँ, बट मेरे को उस घर के अंदर जाना अलाउ नहीं किया गया। अब उन्होंने के पास जो कुछ बचा, we piled into the car just with the clothes on our backs and few of the firemen's blanket and made our way to my grandparents' house to spend the night. अब क्योंकि वो लोग बहुत ही ज़्यादा, आप कह सकते हो कि, अ, डिसअपॉइंटेड थे अपनी ज़िंदगी के साथ कि ये हमारे साथ क्या हो गया, और जो कुछ भी उनके पास बचा, जो कपड़े उन्होंने पहने थे, दो तीन फायरमैन जो ब्लैंकेट उन्हें दिए थे, वो लेकर वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर निकल पड़े। अगले दिन मंडे था ऑब्वियसली, तो उसे स्कूल जाना पड़ा, ठीक है। यहाँ पर भी वो हेल्पलेस था, उसका मन नहीं था स्कूल जाने का, लेकिन उसको स्कूल जाना पड़ा। When the fire broke out, I was still wearing the dress I had worn to church. और वो कहता है जब घर में आग लगी तो मैंने वही कपड़े पहने हुए थे जो मैं उस दिन सुबह चर्च पहन कर गया था, और मैंने अपने घर में कोई शूज़ नहीं पहने हुए थे। और आज भी मेरे साथ वही था कि मेरे पास स्कूल यूनिफॉर्म थी नहीं पहनने के लिए, कपड़े थे नहीं, पढ़ाई करने के लिए किताबें नहीं थी, कुछ भी नहीं था। लेकिन मेरी मम्मी ने मेरी छुट्टी नहीं कराई, उन्होंने बोला कि बेटा चाहे जो भी हो जाए स्कूल तो तुझे जाना पड़ेगा। तो इसे मुझे इतना ज़्यादा एम्बेरस फील हो रहा था कि मैं ऐसे स्कूल कैसे जाऊंगा। इसे मैंने अपने जूते चप्पल जो थे उन्हें किक करके फेंक दिया था जब मैं अपना होमवर्क करने बैठा था, और उसके बाद जब आग लगी तो हम ऐसे ही बाहर आ गए। They became yet another casualty of the fire, और उसकी वजह से वो भी आप कह सकते हो एक कैजुअलिटी बन गए, बेसिकली वो भी आग का शिकार बन गए। तो इसे मेरे जूते भी नहीं बचे, अब मेरे पास कॉल स्कूल पहन के जाने के लिए है चर्च वाले कपड़े, और है मेरे पास घर की जुराबें चप्पल।
So I had to borrow some tennis shoes from my aunt. तो उसे स्कूल जाने के लिए अपनी आंट से जूते बोरो करने पड़े। Why couldn't I just stay home from school? उसने सोचा कि इतनी क्या ज़बरदस्ती है, जब कपड़े नहीं है, यूनिफॉर्म नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो मैं स्कूल क्यों जाऊँ, मैं घर पे नहीं रह सकता क्या? My mother wouldn't hear of it. लेकिन मम्मी ने बोला कि नहीं बेटा, स्कूल तुझे जाना पड़ेगा, स्कूल हम नहीं छुड़वाएंगे। But I was totally embarrassed by everything. एक तो वैसे ही कुछ अच्छा नहीं चल रहा, नए स्कूल में जाएगा, वहाँ पर कपड़े भी गंदे पहनेगा, अजीब अजीब कपड़े पहनेगा, ठीक है, अच्छा दिखेगा भी नहीं। तो उसको बड़ा ही एम्बेरस फील हो रहा कि यार मैं ऐसे स्कूल कैसे चला जाऊँ, ये तो कंडीशन ही नहीं है मेरी स्कूल जाने वाली। The cloth I was wearing looked weird, कि जर्ज क्लोथ्स पहने हुए हैं तो उसे लग रहा था कि भैया इम्प्रॉपर, ये तो इम्प्रॉपर कपड़े हैं, ये तो हम स्कूल में पहन ही नहीं सकते। किताबें पढ़ने के लिए उसके पास थी नहीं, कोई होमवर्क नहीं था, उसका बैग जो था स्कूल का वो भी जल गया, तो उसके पास कुछ था ही नहीं स्कूल जाने के लिए, तो वो ऐसे हालात में कैसे स्कूल जाए। तो उसको बड़ी शर्म आ रही थी कि मेरी मम्मी पता नहीं मुझे स्कूल इस तरीके से क्यों भेज रही है। I had my life in that backpack. He says मेरी बचपन की सारी यादें, मेरे पेपर, सब कुछ उस बैकपैक में था, वो भी जल गया। The more I try to fit in, the worse it, it get. तो इसे जितना मैं चीज़ों में एडजस्ट करने की कोशिश करता हूँ, चीज़ें मेरे खिलाफ उतनी ही ख़राब होती जाती हैं। जितना मैं चीज़ों को अच्छा करना चाहता हूँ, चीज़ें उतनी स्पॉइल होती जाती हैं, वो और ख़राब होती जाती हैं। He says क्या मैं एक आउटकास्ट, क्या मैं एक निगलेक्टेड चाइल्ड ही बन के रहना चाहता था? ठीक है, वो कहते हैं क्या मेरी ज़िंदगी ऐसी ही थी कि कोई मुझे आकर पूछेगा नहीं, क्या लोग मुझे अजीब अजीब नज़रों से ही देखेंगे, क्या यही मेरी ज़िंदगी अगर ऐसी है तो पहले ही बता देते। That's what it felt like. और यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा सैड था कि कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा यार, मुझे पहले ही बोल देना कि मैं सबसे अजीब हूँ, कोई मेरे से बात ही नहीं करेगा, मैं खुद जाऊँगा ही नहीं किसी से बात करने के लिए। I didn't want to grow up. तो ही हेटेड चेंज. ठीक है, उसको ये चेंज अच्छा नहीं लग रहा था और वो बड़ा नहीं होना चाहता था, उसने उम्मीद हार दी थी। वो कहता कि यार मैं वैसे ही ठीक था, ठीक है, टू ग्रो अप, चेंज और to handle life in the way it was going to be this way. और वो कहते हैं कि अगर ज़िंदगी ऐसे हैंडल करनी है, अगर ये ज़िंदगी है, अगर ज़िंदगी को मुझे ऐसे हैंडल करना होगा तो सॉरी, मुझे ज़िंदगी हैंडल करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। I just wanted to curl up and die. He says मैं बस you know ऐसे सिकुड़ना चाहता हूँ और मर जाना चाहता हूँ। तो basically lost the will to live. और यहाँ पर उसने जीने की जो इच्छा थी वो भी उसने गिव अप कर दी थी। वो कहता है कि भगवान इससे अच्छा तो मुझे उठा लो, मेरी ज़िंदगी में कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। और उसको ऐसा लग रहा था कि वो एक ज़ॉम्बी जैसे स्कूल में चल रहा है, उसको ऐसा लग रहा था कि जैसे मानो कि एक वॉकिंग डेड जैसे वो स्कूल में चल रहा है। And he was not happy with the way things were turning out for him. Everything felt surreal. He says everything felt unreal. वो कहता है मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था सब कुछ। I wasn't sure what was going to happen. He says मुझे नहीं पता मैं स्कूल जाऊंगा, लोग क्या रिएक्ट करेंगे, क्या करेंगे, बच्चे हंसेंगे, मेरे साथ क्या होगा।
All the security I had known, he says जितनी भी मेरी ज़िंदगी में प्रोटेक्शन थी, भले वो स्कूल की हो, भले वो मेरे घर की हो, मेरी कैट की हो, वो सब मेरे ओल्ड स्कूल, मेरे फ्रेंड्स, मेरा घर, मेरी कैट, ही सेज मेरे से सब कुछ छीन लिया गया है, मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो ही सेज जब मैं अपने, जब मैं वापस चल के जा रहा था to what used to be my house after the school that day, I was shocked to see कि उस छोटी सी आग ने कितनी ज़्यादा डैमेज कॉज कर दी थी। जो भी बचा, अगर वो जल के नहीं बचा तो वो बाकी वाटर या जो केमिकल्स उन्होंने आग को बुझाने के लिए डाले थे उन सब चीज़ों से वो सब बर्बाद हो चुका था। तो बेटी बेसिकली बेटा देखा जाए तो यहाँ पर एक अल्टीमेट डिस्ट्रक्शन हो चुकी थी, अल्टीमेट डिस्ट्रक्शन हो चुकी थी। इधर हाल बहुत ज़्यादा ख़राब थे और सब कुछ बिल्कुल बर्बाद था, ठीक है, everything was spoiled here. The only material things that were not destroyed were the photo albums. He says only चीज़ जो बच रही थी वो इसलिए बच गई कि वो थी वो photo albums, documents and some other personal items जो उसकी मदर ने अपनी you know हीरोइकली रेस्क्यू कर लिया था। लेकिन उसको बुरा ये लग रहा था कि उसकी कैट चली गई। हिज हार्ट पेंड, उसको बहुत ही बुरा लग रहा था कि you know उसकी कैट जो है वो उसके पास नहीं है और उसके पास कोई टाइम नहीं था ग्रीव करने का, टू फील सैड, ठीक है, उसके पास समय नहीं था बुरा फील करने का कि ये मेरे साथ क्या हुआ। My mother rushed me to out of the house. तो वो कहता है मेरी मम्मी मुझे भगा कर घर से बाहर लेकर गई। We would have to find a place to live. He says अब हमें रहने के लिए एक जगह ढूंढनी पड़ेगी, कब तक हम ग्रैंड पेरेंट्स से घर रहेंगे। एंड ही सेज और मुझे कुछ कपड़े खरीदने पड़ेंगे स्कूल के लिए। सो बेसिकली ही सेज मुझे स्टार्टिंग से शुरू करना पड़ेगा सब कुछ। We had to borrow money from my grandparents because हमारे पास कोई क्रेडिट कार्ड्स नहीं है, कैश खत्म हो गया या कोई आइडेंटिफिकेशन भी नहीं है कि हम लोग किसी बैंक से जाकर पैसा निकाल सकें। तो बेसिकली वो ये कहते हैं हम चारों कोने चित थे, हम चारों तरफ से फंसे हुए थे। Everything had gone up in smoke, सब कुछ धुआं हो गया था। That week the rubble that used to be our house was being cleared off the lot. He says और उस वीक हमारे घर का जो मलबा था, वो जो सारा मलबा बनकर अब जो रह गया है, उस दिन उस हफ्ते उस चीज़ की सफाई जो थी होनी शुरू हो गई थी। तो इसे इस बड़े दुख के साथ हम लोग अपने घर को इस तरीके से टूटते हुए बनते हुए देख रहे थे। Even though we had rented an apartment nearby, वो कहते हैं ऑल्दो हमने एक अपार्टमेंट पास में ही रेंट पे ले लिया था, I would go over and watch them clear away the debris. He says मैं वहाँ जाता और लोगों को वहाँ से वो मलबा साफ करते हुए देखता कि काश मेरी कैट जो है वो वहीं से निकल आए और मेरे को वो मिल जाए, लेकिन ऑब्वियसली उसको वो कैट नहीं मिली। I kept thinking about her as a vulnerable little kitten. उसको ऐसा वो मन में बस यही सोच रहा था कि वो बेचारी कितनी लाचार होगी उस समय आग के समय पर, और उसने उस समय पर सेल्फिश होकर अपने बारे में सोचा और अपनी कैट को नहीं बचाया, और उस चीज़ का रिग्रेट उसके मन में आ रहा था।
In the early morning, when I would disturb her and get her out of the bed, she would tag along after me, climbing up my rope and crawling into my pocket. और अब वो अपने पुराने टाइम को याद कर रहा है कि जब मैं सुबह सुबह उठा करता था तो मेरी कैट भी मेरे साथ आकर मेरी पॉकेट में जाकर सो जाया करती थी। एंड ही सेज मेरे को वो बहुत अच्छा लगता था, लेकिन ही सेज अब ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा और मैं उसे बहुत याद कर रहा हूँ। इट ऑलवेज सीम कि bad news spreads quickly. He says और मुझे ऐसा लगता है कि बुरी खबरें ना बहुत जल्दी फैलती हैं और मेरे केस में भी यही हुआ, कुछ अलग नहीं था। मैं स्कूल गया और स्कूल में सब लोगों को पता था कि मेरा घर जल चुका है। Everyone in the high school including the teacher was aware of my plight. He says मेरी परेशानी के बारे में सबको पता था कि मेरा घर जो है वो जल गया है। I was embarrassed कि you know कि मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मेरा घर मेरी वजह से जला है, जब लोग मुझे देख रहे थे तो मुझे उस चीज़ पर भी अच्छा नहीं लग रहा था। What a way to start off a new school. और वो कहता है कि वाह क्या तरीका है, मैं फेमस तो हुआ लेकिन इस वजह से कि मेरा घर जल गया। This was not the kind of attention I was looking for. इसे मुझे ऐसी अटेंशन नहीं चाहिए थी। The next day at school, people were acting even more strange. He says अगले दिन मैं गया तो लोग और अजीब बिहेव करने लगे। I was getting ready for the gym. He says मैं अपनी पीटी क्लास के लिए रेडी हो रहा था, उतने ही देर में कुछ बच्चे आते हैं और मुझे बोलते हैं कि जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, और जल्दी करके मुझे धक्का मार के ले जाते हैं। मेरे को बड़ा अजीब लगा कि भैया इतना ये लोग क्या अचानक से क्या हो गया, अभी तक तो मुझसे किसी ने बात नहीं करी, लेकिन आज you know ऐसा क्या हो रहा है। इसे सब बाकी दिनों का मद्देनज़र रखते हुए मेरे साथ कुछ भी होगा विल नॉट सरप्राइज मी कि भाई होना तो बुरा ही है तो एक ही बारी हो जाए। It almost seemed that they were trying to shove me into the gym. He says मेरे को बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ज़बरदस्ती मुझे you know एंटर कराना चाह रहे हैं कि तो ज़बरदस्ती घुस जा जिम, जिम में। इसी सर जब मैं वहाँ गया तो मैंने देखा कि ऐसा वो लोग क्यों कर रहे थे। वहाँ पर एक बहुत बड़ी सी टेबल सेटअप थी जिसमें सारे काइंड ऑफ सामान पड़ा हुआ था, वो सिर्फ उस बच्चे के लिए। तो बेसिकली यहाँ स्कूल के जितने भी बच्चे थे उन सब लोगों ने डिसाइड किया कि जस्ट बेचारे, जस्ट बिकॉज उस बेचारे का घर जल गया है, दैट डज नॉट मीन कि उसकी ज़िंदगी एंड हो गई है, क्यों ना हम सब लोग मिलकर उसकी हेल्प करें। ठीक है, तो हेल्पिंग हैंड बन के सारे के सारे बच्चे आए थे। उन सब लोगों ने एक कलेक्शन करी थी जिसमें उन्होंने स्कूल का सामान, notebooks, all kind of different clothes, jeans, top, sweat suits, ये सब खरीदा। और उसको लग रहा था जैसे मानो उसे कोई क्रिसमस प्रेजेंट दे रहा है। And it was the first time उसके घर जलने के बाद जब उसको खुशी हुई किसी चीज़ की कि यहाँ पर लोग उतने भी बुरे नहीं हैं जितने उसने सोचे थे। I was overcome by emotion, और वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है, रोने को हो जाता है कि लोग कितने अच्छे हैं, उन सब लोगों ने मेरे बारे में इतना सोचा। People had never spoken to me before were coming up to me to introduce themselves. He says, वो लोग जो आज तक मेरे से कभी भी आकर बात नहीं करे वो खुद आ रहे थे अपना इंट्रोडक्शन मुझे देने के लिए, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था कि एटलीस्ट सब लोग मुझे दोस्त बनाने की कोशिश कर रहे हैं। He says, मुझे सारे इन्विटेशंस मिले कि आप यहाँ आओ, हम आपको ये देंगे, ये होगा, ये होगा। तो he says, मुझे ना ऐसे वो हीरो वाली फीलिंग आ रही थी कि you know मेरे साथ बहुत अच्छा हो रहा है और ये चीज़ सबको अच्छी लगती है। The genuine outpouring of concern really touched me. He says वो जो जेन्युइन आउटपोर था, the general showing of concern जो सब लोगों ने जेन्युइन सच्चा ठीक है, रियल कंसर्न दिखाया था कि तुम ठीक हो, सब कुछ ठीक है घर में। तो इसे लोगों ने फेक नहीं किया, लोगों ने जो इमोशंस दिखाए वो सच्चे थे और इसे उनके सच्चे इमोशंस देखकर ही मुझे लग रहा था, मेरा दिल भर आया उन लोगों को देखकर। He says in that instant, उस समय पर मैंने पहली बार एक चैन की सांस ली and thought for the first time कि शायद से चीज़ें ठीक हो सकती हैं। ठीक है, उसके दिमाग में एक होप पहली बार आई कि शायद से चीज़ें जो है वो ठीक हो सकती हैं। I made friends that day. He says, और उस दिन मैंने नए स्कूल में भी दोस्त बनाए। अ मंथ लेटर जब मैं अपने घर को वापस से बनता हुआ देख रहा था, बट दिस टाइम वो घर थोड़ा डिफरेंट बन रहा था, मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ मेरे दो नए फ्रेंड्स थे जो मैंने नए स्कूल में बनाए थे। He says, it took me a fire for me to stop focusing on my feelings of insecurity and open up the world of wonderful people around me. He says, शायद से मेरे घर में वो आग ही वो रीज़न बनी जिसकी वजह से मैंने अपनी इनसिक्योरिटीज़ के ऊपर, जिसकी वजह से मैंने अपनी असुरक्षा के ऊपर अपने आप को लेकर एक सवाल को छोड़कर अपने आसपास के दुनिया के लोगों को एक्सप्लोर किया और उनसे बात करी। तो इसे चलो आग तो आग ही सही, कम से कम मेरा जीने का नज़रिया तो बदला। He says, अब मैं बस अपना घर रीबिल्ड होते हुए देख ही रहा था and I realized my life was doing the same thing. He says, और मुझे रियलाइज हुआ कि मेरी ज़िंदगी में वही सेम चीज़ें हो रही हैं। While we sat there on the curb, जब वो चेयर अपने वहाँ, अ, बेंच पर बैठे हुए थे, प्लानिंग माय न्यू बेडरूम, उसको पीछे से कोई आवाज़ आती है कि कोई ऐसे उसको बुला रहा है, does this belong to you, और कोई आकर बोलता है कि क्या ये आपकी है, और जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो जो उसने देखा उस पर वो बिल्कुल भी विश्वास नहीं कर पाया, he couldn't believe his eyes. एक विमेन जो थी वो उनकी ही कैट को पकड़ के पकड़ के खड़ी थी। किसको पकड़ के खड़ी थी? उसी की कैट को पकड़ के खड़ी थी। I leapt and grabbed her out of the woman's arm, और वो खुशी से झप-, झपटता आंटी के ऊपर और उनके अपनी कैट जो है उनसे ले लेता है और उसको बड़ी जोर से गले लगाता है। And held her close to me and cried in the beautiful orange fur, और उसको पकड़ के रोता रहता है कि तू कहाँ चली गई थी, तू कहाँ चली गई थी, थैंक गॉड तू वापस मिल गई। She purred happily, and वो कैट भी बहुत खुश थी, एज इफ यू नो उसको भी उसका ओनर वापस मिल गया है, तो वो राम बिल्कुल ऐसा वो भरत मिलाप हो रहा था दोनों का। My friends were hugging me, तो ऑल वर हैप्पी, वो दोस्त भी बच, यू नो बड़े खुश थे कि चलो फाइनली इसको इसकी जो कैट है वो वापस मिल गई है। Hugging the cat and jumping around, and everybody was hugging each other and everybody was jumping around and everything was happy. और फाइनली अब हमारे जो पोएट है, उन ऑथर जो है, उन्हें लगता है कि यस मेरी ज़िंदगी में कुछ तो अच्छा हुआ। अपेरेंटली उनकी कैट जो थी वो इतना ज़्यादा डर गई थी जब घर में आग लगी कि वो उसी समय घर से एक माइल दूर भाग गई थी। अब उसके कॉलर पर वो फ़ोन नंबर लिखा था, लेकिन हमारे फ़ोन्स जो हैं वो भी आग में जल गए थे। तो ये वंडरफुल वुमेन ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली और बड़ी मेहनत करके ढूंढा कि ये कैट एक्चुअली किसको बिलोंग करती है। Somehow she knew this cat was loved and sorely missed. कहीं ना कहीं वो चाहती तो उस कैट को रख सकती थी, लेकिन उनको ये चीज़ पता थी कि ये कैट जो है इसको कोई बहुत प्यार करता है और इसको शायद बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है, क्योंकि वो कैट भी ऐसी थी कि इसको देखकर ऐसा लगता था जैसे मानो कि वो किसी को याद कर रही है। और वही चीज़ यहाँ पर हुई और उस लेडी की मेहनत की वजह से भी हमारे जो ऑथर है वो खुश हो जाते हैं।
As I sat there with my friends, अब दोस्त भी हैं, बिल्ली भी है, मम्मी भी है, all the overwhelming feelings of loss and tragedy seem to diminish. वो कहता है कि जो भी वो इमोशंस थे कि लॉस हो गया, ट्रेजेडी हो गई, दुनिया में हादसे हो गए, ही सेज वो सब जो थे वो स्लोली अब मेरी नज़रों के आगे से फेड हो रहे थे और मुझे ऐसा लग रहा था कि ज़िंदगी ज़रूरी नहीं है कि दुख से ही भरी हुई हो, हो सकता है मेरी ज़िंदगी में कुछ खुशियाँ भी आ जाए। I felt gratitude for my life. इसे मुझे पहली बार ज़िंदगी को लेकर वो शुक्रगुजार वाली फीलिंग आ रही थी कि मैं अपनी ज़िंदगी का बहुत शुक्रगुजार हूँ, मेरे नए फ्रेंड्स का, वो काइंड स्ट्रेंजर का जिसने मेरी मदद करी मेरी कैट को मुझ तक वापस लाने में, और ये मेरी कैट का जो मेरे पास मेरे साथ बैठी है। My cat was back and so was I. He says मेरी बिल्ली भी वापस आ गई और मैं भी, in terms of happiness. He says मेरी जो खुशियाँ मुझसे छिन गई थी, जैसे ही मेरी कैट को वापस मेरे पास लाया गया, मानो मेरी खुशियाँ भी जैसे वापस आ गई हूँ। और यहाँ पर तो बेसिकली इस चैप्टर का नाम a house is not a home बच्चे इसीलिए लिखा गया है कि आपका मकान सिर्फ मकान में ईंट और पत्थर से नहीं बनता, जब तक उसमें प्यार ना हो, जब तक उसमें केयर नहीं हो, लव नहीं हो, वो घर अधूरा है। तो बच्चा वही है, what is the story a house is not a home about. तो बच्चे ये डिफ्रेंशिएट करती है, इट डिफाइंस अ होम, ये बताती है कि ये घर है, ठीक है, जहाँ पर आप इमोशनली कनेक्टेड होते हो, जहाँ पर आप इमोशनली कनेक्टेड होते हो सब लोगों से, उसी को बच्चे कहा जाता है होम। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला सवाल, व्हाट इज अ हाउस? बच्चे हाउस बेसिकली एक प्लेस है जहाँ पर लोग रहते हैं, उसमें इमोशंस का कोई जोर नहीं है, nobody is talking about emotions here. Why did the narrator feel strange in the high school? बेटा बिकॉज यहाँ पर उनके सारे दोस्त जो थे वो अलग जगह चले गए थे, वो अकेले थे, उनके लिए वो बिल्कुल नई स्टार्ट थी। तो ऑप्शन नंबर डी, सब कुछ ही उनके लिए नया था, इसीलिए that is why he was feeling weird here. Why did the author want to die? Author क्यों मरना चाहते थे? क्योंकि वो हार्श मिजरेबल रियलिटीज जो थे उन्हें फेस नहीं कर पा रहे थे, और आप कह सकते हो कि लॉस ऑफ होप हो गया था उन्हें कि भैया मेरी ज़िंदगी में कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, and therefore he expected nothing to go right, and उनको बहुत ज़्यादा सैड फील हो रहा था। Why did the author mother run and why? तो बेटा वो जाती हैं कुछ फ्यू प्रेशियस मेमोरीज बचाने के लिए ऑफ देयर लेट फादर, अपने फादर की, जो उनके हस्बैंड की, जो अब इस दुनिया में नहीं थे। ऑप्शन ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। Moving ahead to the end of the session बच्चे, यहाँ पर आकर ये सेशन हमारा ख़त्म हो जाता है। आई होप ये सेशन आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों को कोई भी डाउट्स हैं बच्चे तो आप लोग अपने कमेंट सेक्शन में मुझे डाउट बता सकते हैं। इसी के साथ बच्चे ये लेक्चर हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you all for being a part of today's class. I hope you guys have understood everything. अगर आपके कोई डाउट है तो आप यहाँ मुझे बता सकते हैं। इसी के साथ बच्चों मैं निहारिका आप लोगों को मिलूंगी आपकी अगली और याद रखें आखिरी क्लास में जो होने वाली है अगली वीक में। तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Good bye everyone.